पहले वाली रात की CCTV फुटिज सामने आई है जो की घटना के लगभग चार से पाँच दिन बाद सामने आई है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि घटना वाली रात आकांशा दुबे अपने दोस के साथ कार से होटल आती है वहीं आप साफ देख सकते हैं कि वो होटल के लोबी में भी अपने दोस के साथ बात कर रही है हाला कि अकांशा की मौत का जब मामला सामने आया था तो इसे आत्महत्या माना गया था जबके उनके घर वालों ने समर सिंग और संजय सिंग पर प्रताडित करनी और जान लेने का आरोफ लगाया था मेरे लड़की आत्महत्या नहीं कर सकती वो करी नहीं सकती जब वो इतना संघर्स करके वो करी कभी उसने ऐसा कदम नहीं उठाया आज नंबर एक टाप पर हिरोईना कांचा दूबे वो इसा कदम उठा सकती है नहीं कर सकती है बहुत संघर्स करके मेरे लड़की उठी तब तो ऐसा आज वो अपने कामियाबे पर पहुंची तो ऐसा नहीं कर सकती मैं मानी नहीं सकती मेरी लड़की सुसाइट कर सकती मेरी लड़की को मारा गया है मेरी लड़की को धमकी तीन साल से समर सिंग टोचर करता था मेरी लड़की को तीन साल से समर सिंग के साथ मैं काम करती थी पैसा वह पैसा मांगती काम करवा लेता था अपना पैसा मांगती पै तो उसने बोला कि क्या बोली रहे तुझे मैं गायब करा दूगा तुम मुझे जानती नहीं है तेरा मडर करवा दूगा 21 तारी को मेरी लड़की को उसने ये धमकी दिया 21 मार्च को संजय सिंग ने 22 मार्च को मेरी लड़की बनारस आई 23 तारी को 24 तारी को ये लोग माट डाले मेरी लड़की को सनिवार की तिन मेरी लड़की को माट डाले तो मेरी लड़की फोन में लगाई तो बलती मम्मी क्या बाते बेटू थोड़ा तुमारा दावाजस वोला तुसने मुझे धंकि दिया है मानने का जान से ठीक है मैं आ रही हूं तेरे तागत है कितनी बड़ी दिखता तु मुझे माल लेता है मार दिया मार दिया संजय सिंग समर सिंग दोनों मेरी लड़की को मार दिये पुलिस को दी गई तहरीद में समर सिंग और संजय सिंग नामज़द आरोपी हैं बता दें कि 26 मार्च की सुभा होटल के कमरे में अकांश दूबे का शव मिला था हाई फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको अच्छे लगी हो तो लाइक करिए वीडियो को जदा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकम दबना मत बूलेगा थैंक्स पर वाचिंग अबकार जड़त लीडियोग जड़त लीडियोग भाचिंग